Hello everyone, welcome to Magnet Brains. मैं अभिषेक कुमार। Magnet Brains अकेला एक ऐसा प्लेटफॉर्म जो कंप्लीट NCERT बुक, NCERT एग्जाम्पलर और बेस्ट पब्लिशर्स की बुक आपको कंप्लीट सॉल्यूशंस और थ्योरी के साथ प्रोवाइड करते हैं। इसी के साथ में एक अकेला ऐसा प्लेटफॉर्म जो आपको तैयारी करवा रहा है एनटीएससी एग्जाम और ओलंपियाड एग्जाम्स की भी, और वो भी सब कुछ 100% फ्री एजुकेशन के साथ। मतलब अब आपको कहीं पे भी किसी भी तरह की फीस पे करने की ज़रूरत नहीं है, ना ही कोई सब्सक्रिप्शन चार्ज आपको कहीं पे देना है। सारा कोर्स 100% फ्री, वो भी सारी बेस्ट फैकल्टीज के द्वारा आपको बेस्ट मटेरियल यहाँ पे प्रोवाइड किया जा रहा है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। तो इस वीडियो में हम लोग कवर कर रहे हैं Chapter 3, और Chapter 3 जो है वो है आपका playing with numbers. तो class 6 स्टूडेंट्स, अगर आप लोग NCERT से ये Chapter 3 कवर करना चाहते हैं तो टोटल 4 वीडियोस मैं आपको यहाँ पे playing with numbers की प्रोवाइड करूंगा। आपको ये बता दूं ये बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है क्योंकि ये सेम चैप्टर क्लास 7th में भी है, क्लास 8th में भी है। तो यही चैप्टर आपको आगे फ्यूचर में भी 2 साल और पढ़ना है। सारे basic concepts related to numbers वो आपको यहीं 6th क्लास में दिए गए हैं इस चैप्टर के अंदर। टोटल 4 वीडियोस यहाँ पर Magnet Brains के प्लेटफॉर्म पे आपको मिलेंगी। मैं आप लोगों से ये बोलता हूँ, आप लोगों को एक छोटा सा सजेशन देता हूँ कि कंप्लीट 4 वीडियोस जो कि छोटे लेंथ की हैं, बहुत बड़ी लेंथ की नहीं है, इन पूरी 4 थ्योरी वीडियोस को आप अच्छे से वॉच करिए और उसी के बाद एक्सरसाइज को सॉल्व करें। उससे फ़ायदा ये मिलेगा कि अगर आपकी थ्योरी आपको बहुत अच्छे से कंप्लीट पता चल जाएगी तो आपको एक्सरसाइज में सॉल्व करने वाले क्वेश्चंस जो हैं वो बहुत आसान लगने लगेंगे। क्लियर है? तो NCERT की एक्सरसाइजेस के बाद आप NCERT के एग्जाम्पलर के क्वेश्चंस लगाना मत भूलिएगा। NCERT के एग्जाम्पलर के कंप्लीट सॉल्यूशंस आपको Magnet Brains के प्लेटफॉर्म पे इजीली अवेलेबल है। इस वीडियो के लास्ट में मैं आपको बताने वाला हूं कि किस प्रकार से आप बिना किसी एडवर्टाइजमेंट के वीडियोस को वॉच कर सकते हैं। तो पूरी वीडियो के साथ बने रहना क्योंकि लास्ट में फाइनली मैं आपको ये बताने वाला हूं, या बीच में कहीं पे आपको ये बताऊंगा मैं कि आप कैसे एडवर्टाइजमेंट्स को कंप्लीट तरीके से वॉच कर सकते हैं। क्लियर है? विदाउट एनी एडवर्टाइजमेंट्स। तो आप कोई भी Magnet Brains पे अगर वीडियो वॉच करना चाहते हैं तो विदाउट एनी एडवर्टाइजमेंट आप चीज़ों को यहाँ पे वॉच कर सकते हैं। चलिए तो हम स्टार्ट करते हैं। और यहाँ पे जो चैप्टर है playing with numbers, इसमें जो पहला सब टॉपिक मैं स्टार्ट कर रहा हूँ वो है आपका वर्ड फैक्टर्स और मल्टीपल्स से इंट्रोडक्शन। तो फैक्टर्स क्या होते हैं, मल्टीपल्स क्या होते हैं, उनकी क्या बेसिक थ्योरी आपको नोन होनी चाहिए। उसके बाद आप एक्सरसाइज जो 3.1 है उसके हर क्वेश्चन को सॉल्व करिएगा। अराउंड 6 टू 7 क्वेश्चंस हैं, आपको सारे क्वेश्चंस आने चाहिए, एक एक क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। क्लियर है? चलिए, तो हम जैसे ही वर्ड फैक्टर और मल्टीपल सुनते हैं, ठीक है, दोनों डिफरेंट वर्ड हैं। पहली बात तो ये बहुत क्लियर कर लो कि फैक्टर्स का मतलब अलग है और मल्टीपल्स का मतलब अलग है। कई स्टूडेंट्स को ये आज भी गलतफहमी है कि फैक्टर्स और मल्टीपल्स एक ही वर्ड है। नहीं, फैक्टर्स एक अलग शब्द है, मल्टीपल एक अलग शब्द है। फैक्टर का मतलब क्या? तो यहाँ पे एक बहुत छोटे से एग्जाम्पल के साथ एक स्टूडेंट का नाम यहाँ पे मैरी दिया है और मैरी ये चाहती है कि वो फोर को डिवाइड करे। तो एक छोटे से एग्जाम्पल के साथ मैं आपको ये दोनों डिफरेंस बताता हूँ कि वर्ड फैक्टर हम कब यूज़ करते हैं और वर्ड मल्टीपल हम कब यूज़ करते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ एफ एंड यहाँ पे मैं लिख देता हूँ एम। ये है वर्ड मल्टीपल, ये है वर्ड फैक्टर। अब यहाँ पे एक स्टूडेंट है जिसका नाम है मैरी। मैरी ये चाहती है कि वो एक नंबर को एग्जैक्टली डिवाइड करे और वो जो नंबर है जो उसने चूज किया है वो है फोर। तो फोर को डिवाइड करना है और बचपन से, मतलब मैं ऐसा बोलूँगा third class, fourth class, fifth class में आप ये चीज़ बहुत अच्छे से समझ गए होंगे कि कैसे मल्टीप्लाई करते हैं, कैसे डिवाइड करते हैं। डिवाइड के लिए अगर मुझे फोर को डिवाइड करना है, मान लीजिए मुझे वन से फोर को डिवाइड करना है, देखो यहाँ पे लिया भी है, मान लीजिए मुझे वन से फोर को डिवाइड करना है तो one four times is four, four minus four is zero, remainder क्या आया हमारा, रिमाइंडर जीरो आया। अगर मुझे इसी फोर को टू से डिवाइड करना है, इस चीज को समझना, अगर मुझे इसी फोर को टू से डिवाइड करना है, ठीक है, तो इस केस में टू टू टाइम्स फोर होता है, फोर माइनस फोर अगेन हमें रिमाइंडर जीरो मिलेगा। लेकिन अगर मैं फोर को थ्री से डिवाइड करना चाहता हूं, किससे डिवाइड, थ्री से डिवाइड करना चाहता हूं, तो three one times is three, four minus three will give you one. That means यहां पे एक रिमाइंडर बच रहा है। कंप्लीट तरीके से ये फोर थ्री से डिवाइड नहीं हो पाया। ठीक है, अगर मुझे फोर को फोर से डिवाइड करना है तो फोर वन टाइम्स, इधर देखिएगा, फोर वन टाइम्स इज फोर, तो four one times is four, four minus four is zero. मतलब यहां पर मैं एक चीज नोटिस करूंगा कि अगर मुझे फोर को किसी से डिवाइड करना है तो वो नंबर सिर्फ तीन है, या तो वन है, या तो टू है, या तो फोर है। ये चीज आपको समझ आ रही है? तो यहां पे वही लिखा है कि उसने ये चीज नोटिस की। क्या नोटिस की? कि अगर वो फोर को डिवाइड करना चाहती है तो फोर डिवाइड हो रहा है या तो वन से, या तो टू से, या तो फोर से। उसने एक चीज नोटिस की कि फोर हम इन तरीकों से लिख सकते हैं। Four is equals to one multiplied with four is four, four can also be written as two into two is four, and four can also be written as four into one. And knows that the number one, two and four are exact divisor of four. अब ये डिवाइजर वर्ड, सबसे पहले तो हम छोटी-छोटी चीज़ों को, बहुत बारीक बातों को ध्यान में रखते हुए चलते हैं। क्लियर? मुझे अगर किसी चीज़ को किसी दूसरी चीज़ से डिवाइड करना है, जैसे यहाँ पे मुझे फोर को डिवाइड करना था, किससे डिवाइड करना था? तो मुझे फोर को डिवाइड करना था अगर टू से, तो इस केस में टू क्योंकि डिवाइड कर रहा है इसको बोलते हैं डिवाइजर, और फोर क्योंकि डिवाइड हो रहा है इस कारण इसको कहते हैं डिविडेंड। डिविडेंड जो डिवाइड होता है वो डिविडेंड, जो डिवाइड करता है वो डिवाइजर। क्लियर है? तो ये बहुत क्लियर व्यू होना चाहिए। और अगर जिससे ये डिवाइड हो रहा है, अगर मैं डिवाइजर को क्वोशेंट से मल्टीप्लाई करूं तो ये जो ऊपर आता है, जैसे टू इंटू टू इज फोर, तो ये जो टू ऊपर आएगा ये क्वोशेंट कहलाएगा। चीज कब डिवाइजर कहलाती है, कब क्वोशेंट कहलाती है, कब डिविडेंड कहलाती है और कब रिमाइंडर, रिमेनिंग पार्ट रिमाइंडर कहलाती है, ये बहुत क्लियर व्यू होना चाहिए जब आप Factors और Multiples पढ़ेंगे। क्लियर है? तो जिसको भी ये नहीं पता, सबसे पहले तो अपनी कॉपी में नोट कर लीजिए कि क्वोशेंट ऊपर जो आता है, डिवाइजर जो सामने डिवाइड करता है, डिविडेंड जो डिवाइड होता है, डिवाइजर जब डिविडेंड को डिवाइड करता है तब अगर उसमें कुछ रिमेनिंग बच जाए डिवाइड करते समय तो वो नीचे आता है, जिसको हम रिमाइंडर बोलते हैं। क्लियर है? मुझे प्लीज कमेंट बॉक्स में ये बताते भी जाना आपको चीज़ें पता है हाँ या ना। इसको अपनी कॉपी में नोट कर लीजिए, वीडियो को पॉज करिए और इसको नोट कर लीजिए। तो हम एक एग्जाम्पल देख रहे थे कि जो मैरी करके स्टूडेंट है, मैरी चाहती है कि वो फोर को कंप्लीट तरीके से डिवाइड करे। उसने कुछ नंबर चूज किए, उसने नंबर चूज किए वन टू थ्री फोर। उसने इन सबसे फोर को डिवाइड करके देखा। उसने देखा जब वन से डिवाइड कर रही है तो फोर डिवाइड हो रहा है, टू से डिवाइड कर रही है तो डिवाइड हो रहा है, फोर से डिवाइड कर रही है तो फोर हो रहा है डिवाइड, बट थ्री से डिवाइड करने पे रिमेनिंग पार्ट बच रहा है। उसने ये चीज नोटिस की। उसने एक चीज और नोटिस की उसने ये नोटिस किया कि जब वो ऐसा कर रही थी तो फोर तीन तरीकों से लिखा जा सकता था। फोर लिखा जा सकता था वन इंटू फोर के तरीके से, फोर लिखा जा सकता था टू इंटू टू के तरीके से, और फोर लिखा जा सकता था फोर इंटू वन के तरीके से। ये लिखने के तरीके थे। डन। तो उसने ये चीज भी नोटिस की कि फोर सिर्फ तीन ही नंबरों से डिवाइड हो रहा है, दूसरा फोर को हम ऐसे ऐसे लिख भी सकते हैं। तो यहाँ पे वो एक कंक्लूजन पे आई, फाइनली एक कंक्लूजन आया कि this numbers are called factors of four. किन नंबर्स को? One, two and four itself are the factors of four. मतलब जो फोर को कंप्लीटली डिवाइड कर दे, those numbers which completely divide the dividend, ठीक है, those divisors are known as factors. वो डिवाइजर्स फैक्टर कहलाते हैं। यहाँ पे अगर आप नोटिस करें तो यहाँ पे आप भी इस चीज पे आ जाएँगे फाइनली कि देखो one is the divisor, two is the divisor, four is the divisor. ये वो डिवाइजर्स हैं जो रिमाइंडर फाइनली जीरो दे रहे हैं। मतलब वो डिवाइजर जो डिवाइड कर दें और रिमाइंडर जीरो दे दें, कंप्लीटली डिवाइड कर दें, ऐसे डिवाइजर्स को फैक्टर बोलते हैं। क्लियर है ये चीज? <clears throat> तो a factor of a number is an exact divisor of that number. इस स्टेटमेंट को अपनी कॉपी में जरूर नोट कर लेना, बहुत इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट है। True and false, filling in the blanks, MCQ way, ठीक है, ये सारी चीजें आपको मिल सकती हैं। मैच द फॉलोइंग, तो ये स्टेटमेंट्स जो मैं नोट करवाता हूँ ये बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके लिए मैं आपको एक बार ये जरूर सजेस्ट करूँगा कि आप अपनी कॉपी में प्रॉपर तरीके से नोट्स बनाइए। मुझे जल्दी से कमेंट बॉक्स में बताइए आप चीजें बना रहे हैं, नोट्स बना रहे हैं प्रॉपर तरीके से, हाँ या ना, जल्दी से जवाब दीजिए इसका, मैं आपके आंसर का वेट करूँगा। क्लियर? तो फाइनली आपको ये समझ आया एक एग्जाम्पल से कि हम वर्ड फैक्टर कब बोलते हैं। अब वर्ड मल्टीपल कब बोलेंगे? तो मल्टीपल का मतलब जब एक ही नंबर से कोई चीज मतलब मल्टीप्लाई की जा रही है। मल्टीपल, मल्टीपल, मल्टीपल जो है वो इन्फिनाइट होते हैं, अनलिमिटेड हो सकते हैं, कितने भी हो सकते हैं, लेकिन जो फैक्टर्स हैं वो लिमिटेड होते हैं। मैं यहाँ पे क्या बोलना चाह रहा हूँ, अगर आपने ये चीज़ नोटिस की हो तो मैं आपको यहाँ ये बताना चाह रहा हूँ कि फाइनली अगर किसी एक नंबर को आपको डिवाइड करना है तो कोई एक नंबर मैंने यहाँ पे ले लिया फोर, अगर मुझे सिर्फ फोर को डिवाइड करके देखना है तो फोर को डिवाइड करने वाली जो वैल्यूज होंगी वो फिक्स होंगी। फोर हर किसी वैल्यू से डिवाइड नहीं होगा। वो वैल्यूज जो हैं वो हैं वन, टू एंड फोर, और इन्हीं वैल्यूज को फैक्टर कहते हैं। लेकिन अगर इसकी जगह मैंने आपसे बोल दिया कि भाई फोर के मल्टीपल्स बताइए, तो फोर के मल्टीपल्स मतलब फोर के साथ क्या क्या मल्टीपल मल्टीप्लाई हो सकता है, तो ये अनलिमिटेड है। आप वन मल्टीप्लाई कर दो, आप इलेवन मल्टीप्लाई कर दो, आप नाइन्टी नाइन मल्टीप्लाई कर दो, आप टू मल्टीप्लाई कर दो, आप इसके साथ चाहें तो मल्टीप्लाई कर दीजिए सिक्सटीन, आप इसके साथ चाहे मल्टीप्लाई कर दीजिए वन ट्वेंटी नाइन, ये सब फोर के मल्टीपल हैं, ठीक है। तो फोर के साथ जो वैल्यूज मल्टीप्लाई होके रिजल्ट दे रही हैं वो फोर के मल्टीपल्स कहलाएंगे, ठीक है। Four into one is four, four multiplied with eleven is forty four, ठीक है। फोर मल्टीप्लाइड विथ नाइन अगर मैं देखूं तो यहाँ पे ये थर्टी नाइन आएगा, थ्री नाइन्टी सिक्स। तो ये देखिए four into ninety nine is three ninety six. ये जो थ्री नाइन्टी सिक्स है मैं बोलूंगा this three ninety six is the multiple of four. Done. तो ये चीजें मल्टीपल कब बोलना है, फैक्टर कब बोलना है, ये पहली स्लाइड में मैंने एक छोटा सा इंट्रोडक्शन पार्ट आपको दिया। इसी चीज को हम आगे अब मूव करते हुए चलते हैं और चैप्टर की और डेप्थ में चलते हैं। छोटी सी वीडियो है, कंप्लीट वीडियो वॉच करना, क्योंकि यहां से आपको पूरा क्लियर ज्ञान मिलेगा कि वर्ड फैक्टर कब यूज करना है, मल्टीपल कब यूज करना है। डन है। चलिए तो इसको अब आगे लेके चलते हैं। तो हमें यहां पर नोट्स में एक इंपॉर्टेंट चीज लिखनी है, वो ये कि फैक्टर उनको कहते हैं, ठीक है, जो कि ऑफ अ नंबर, किसी भी नंबर के फैक्टर हम उसको बोलेंगे जो उसको एग्जैक्ट डिवाइड कर पाए, उस नंबर को एग्जैक्ट डिवाइड कर पाए। एग्जैक्ट डिवाइड मतलब रिमाइंडर जीरो आना चाहिए। डन है ये चीज। चलिए मूव करते हैं आगे। When we write a number twenty, अब ये एक छोटा सा एग्जांपल ले रहा है। मान लीजिए मैं कोई नंबर ट्वेंटी लिखता हूं, ठीक है, और इस ट्वेंटी को एक्सप्रेस करता हूं किस फॉर्म में, फोर मल्टीप्लाइड विथ फाइव के फॉर्म में। फोर इंटू फाइव इज ट्वेंटी। तो मैंने कोई नंबर चूज किया ट्वेंटी और उस ट्वेंटी के मैंने दो यहां पे फैक्टर्स लिख दिए कि भाई फोर इंटू फाइव इज ट्वेंटी, ठीक है। We say that four and five are the factors of twenty. हम ये बोलेंगे कि ये जो फोर और फाइव है ये दोनों ट्वेंटी के फैक्टर हैं। Done. We also say that twenty is a multiple of four and five. और यहीं पर एक वर्ड आपको देखने को मिलेगा कि वर्ड मल्टीपल कैसे यूज करना है और वर्ड फैक्टर कैसे यूज करना है।
फोर और फाइव दोनों फैक्टर हैं ट्वेंटी के, ठीक है। और अगर मुझे वर्ड मल्टीपल बोलना है तो इस केस में मैं कहूंगा कि ट्वेंटी जो बन रहा है, ट्वेंटी जो बन रहा है ये किसके मल्टीप्लिकेशन से बन रहा है, तो ये फोर एंड फाइव के मल्टीप्लिकेशन से बन रहा है। तो twenty is a multiple of four and five, twenty is the multiple, twenty एक ऐसा नंबर है जो इनके मल्टीप्लिकेशन से बन रहा है, ठीक है। तो यहां पे दो अलग-अलग बातें मैं कर रहा हूं, फोर और फाइव ट्वेंटी के फैक्टर हैं, ये हो गया इनका ब्रांच खत्म। लेकिन इन दोनों के मल्टीप्लिकेशन से मुझे ट्वेंटी मिल रहा है, तो वर्ड मल्टीप्लिकेशन और दो अलग चीजें, मैंने दोनों को कॉमा के साथ जब रिप्रेजेंट किया तो वो फैक्टर है, उन दोनों को जब मल्टीप्लिकेशन साइन के साथ रिप्रेजेंट किया तो वो मल्टीपल कहलाएंगे। तो फैक्टर कब कहलाएंगे, मल्टीपल कब कहलाएंगे, ये बहुत क्लियर होना चाहिए। डन है। द रिप्रेजेंटेशन ऑफ 24, मान लीजिए मुझे 24 का रिप्रेजेंटेशन करना है और मैंने कहा कि 24 को मैं लिख सकता हूं टू इंटू ट्वेल्व के साथ। मान लीजिए मुझे 24 को रिप्रेजेंट करना है और मैं इसको रिप्रेजेंट कर रहा हूं टू मल्टीप्लाइड विथ ट्वेल्व के साथ, तो इसका मतलब क्या समझ आता है? इसका मतलब हमें यह समझ आता है कि टू और ट्वेल्व, तो देखो जब मुझे वर्ड फैक्टर बोलना है तो मैं कहूंगा टू कॉमा फाइव और सॉरी टू कॉमा ट्वेल्व, तो इस केस में मैं कहूंगा two and twelve both are factors, both are factors. लेकिन अगर मैं मल्टीपल की बात करूं तो मैं कहूंगा 24 is the multiple of 2 and 12, मतलब 2 और 12 को जब मैं मल्टीप्लाई करूंगा तब वर्ड मल्टीपल यूज होगा। मल्टीप्लिकेशन पे मल्टीपल वर्ड बोलना है, कॉमा पे फैक्टर बोलना है। इतना आसान एक सिंपल सी लैंग्वेज समझ लो। डन। फैक्टर आप सिंगल सिंगल बताते हो, मल्टीपल आप हमेशा दो चीजों के प्रोडक्ट को बताते हो, मल्टीप्लिकेशन को बताते हो। तो यहां पर वर्ड फैक्टर और मल्टीपल एक बहुत अच्छे तरीके से आपको यहां पे एक्सप्लेन कर दिया गया है। We can say that a number is a multiple of each of its factor. और इस स्टेटमेंट को अब आप नोट कर लीजिए, आपको यहां से ये समझ आएगा कि भाई क्या मैंने क्या बोला। अगर आप फिर से पढ़े इस चीज को तो हम ऐसा बोल सकते हैं कि एक नंबर वो मल्टीपल है अपने फैक्टर्स का। इसका मतलब जैसे देखो मैंने 20 बोला था, ठीक है, मैंने 24 बोला था, 24 को हमने लिखा था टू इंटू ट्वेल्व, ठीक है, 20 को हमने लिखा था फोर इंटू फाइव, और 4 और 5 दोनों फैक्टर हैं, 2 एंड 12 दोनों फैक्टर हैं, और फैक्टर के मल्टीप्लिकेशन से उनका जो फैक्टर को मल्टीप्लाई करोगे तो 20 बनेगा। तो हम यहाँ पे ये स्टेटमेंट बोल सकते हैं कि कोई भी नंबर, कोई भी नंबर, ठीक है, वो एक मल्टीपल होता है अपने फैक्टर्स का। बहुत सिंपल सा स्टेटमेंट मैंने कहा, कोई भी नंबर मल्टीपल होता है अपने फैक्टर्स का, सिंपल। तो यही स्टेटमेंट आपको लिखना है। We can say that a number is a multiple of each of its factors. Finally हम यहां पर एक कंक्लूजन देते हैं, तो कुछ पॉइंट्स हैं जो आपकी कॉपी में होने चाहिए। कंक्लूजन हम दे रहे हैं कि वर्ड फैक्टर और मल्टीपल से हम क्या-क्या कंक्लूड कर सकते हैं, और ये जितने पॉइंट मैं अब लिखवा रहा हूं इन सब का यूज एक्सरसाइजेस में होगा। टोटल सेवन एक्सरसाइजेस हैं इस चैप्टर में, और आपको हर पॉइंट पे हर जगह पे, क्योंकि ये बहुत बड़ा चैप्टर है, इसमें चार थ्योरीज मैं आपको दे रहा हूं, सेवन एक्सरसाइजेस हैं, ठीक है, आपकी NCERT बुक में आपको हर एक छोटी चीज, छोटी बात को ध्यान रख के हर एक क्वेश्चन को अटेम्प्ट करना है। तो जब आप एक्सरसाइजेस सॉल्व कर रहे होंगे, ठीक है, तो एक्सरसाइजेस में मैंने कुछ टर्म्स का यूज किया है, मैंने कुछ कंसेप्ट्स का यूज किया है, मैंने कुछ लॉज और प्रिंसिपल्स का यूज किया है, वही लॉज और प्रिंसिपल्स मैं यहाँ पे थ्योरी में आपको बताऊंगा, और यही यूज होने वाले हैं जब मैं एक्सरसाइज सॉल्व करवाऊंगा। तो एक्सरसाइज के समय क्योंकि हमारे पास इतना टाइम नहीं होता कि हम क्वेश्चन सॉल्व करें, तो वहां पे मैं आपको बोलूंगा ये चीज कि थ्योरी लेक्चर जाके वॉच करिए। थ्योरी लेक्चर में कंप्लीट थ्योरी मैं आपको दे रहा हूं, डन। तो यहां तक, जहां तक हमने शब्द फैक्टर और मल्टीपल पढ़ा अभी तक, इससे हम क्या कंक्लूड कर सकते हैं? तो इससे हम ये कंक्लूड कर सकते हैं कि one is a factor of every number. क्या बोल दिया? देखो सर, अभी आपने बताया कि मल्टी फैक्टर्स का मतलब क्या होता है, ठीक है, अभी मैंने बताया फैक्टर का क्या मतलब होता है। फैक्टर का मतलब ये होता है कि जो नंबर दिए हुए नंबर को कंप्लीट तरीके से डिवाइड कर दे, रिमाइंडर जीरो आना चाहिए, उसको फैक्टर बोलेंगे, ठीक है। जैसे हमने मैरी के एग्जाम्पल में लिया था कि मैरी फोर को डिवाइड करना चाह रही थी, किससे डिवाइड करना चाह रही थी? ये थ्री से डिवाइड करना चाह रही थी। तो थ्री वन टाइम्स थ्री तो इसने लिखा, बट यहाँ पे रिमेनिंग पार्ट बच गया, बच गया ये। यहाँ पे हमने एक चीज नोटिस की कि जो थ्री जब फोर को डिवाइड कर रहा है तो रिमेनिंग पार्ट बच रहा है, लेकिन अगर मैं वन से डिवाइड करूं फोर को, मैं वन से फोर को डिवाइड करूं तो वन के टेबल में ये फोर नंबर आता है, इसलिए हमारा रिमेनिंग पार्ट जीरो बच पा रहा है। तो इससे ये समझ आया कि फाइनली हर नंबर का, ठीक है, हर नंबर के साथ या हर नंबर वन के टेबल में आता है।
आपने वन का टेबल पढ़ा है, one into one is one, one into two is two, one into three is three, one into four is four, one into five is five, one into six is six, one into ten is ten, one into ninety nine is ninety nine. ठीक है, तो इससे क्या समझ आता है कि हर नंबर के साथ वन एक ऐसा चीज है जो मल्टीप्लाई हो रही है, तो वन हर नंबर के साथ हम फैक्टर बोलेंगे। तो कोई भी नंबर हो, वन उसका जो है, वन उसका फैक्टर होगा। ये चीज क्लियर है। तो यहाँ पे जब हम क्वेश्चन सॉल्व करेंगे तो हर जगह हम फैक्टर वन सबसे पहले कंसिडर कर लेंगे। आपके पास क्वेश्चंस आने वाले हैं, वो कहेंगे find the factor of 19, 19। अब 19 एक प्राइम नंबर है, आप कहेंगे सर इसके क्या फैक्टर्स होंगे, तो मैं कहूंगा वन है ना। वन प्राइम नंबर किनको कहते हैं? जब कोई नंबर वन से डिवाइड हो या खुद से डिवाइड हो, यही चीज है। तो जब कोई नंबर वन से या खुद से डिवाइड हो, ऐसे नंबर्स को प्राइम नंबर कहते हैं। तो 19 क्योंकि वन से डिवाइड हो पा रहा है, डन है, तो 1 into nineteen is nineteen and remainder is zero. ठीक है, और 19 19 से खुद से भी डिवाइड हो जाएगा। आप देखो, अगर मुझे 19 को 19 से डिवाइड करना है तो 19 वन टाइम्स इज 19, अगेन मेरा रिमाइंडर 0 ही आएगा। तो प्राइम नंबर्स इन्हीं को तो बोलते हैं, जब दो फैक्टर हो, वन और नंबर इटसेल्फ, तो हर कोई भी नंबर, ठीक है, कोई भी नंबर हो, उसमें वन एज अ फैक्टर हमेशा साथ में रहेगा, वन हमेशा मल्टीप्लिकेशन में रहता है। डन है ये चीज क्लियर। चलिए हम करते हैं अब बोर्ड क्लियर और सेकंड पॉइंट पे ध्यान देते हैं। तो सेकंड पॉइंट हमें क्या कह रहा है? सेकंड पॉइंट हमें ये कह रहा है, we say that every number is a factor of itself. क्या बोला यहां पे इन्होंने? बोला कि भाई फैक्टर की जब बात होती है तो हर नंबर, ठीक है, खुद का भी फैक्टर है। मतलब जब भी मैं, जैसे मैंने यहाँ पे बोला अभी आपको कि फोर के फैक्टर बताइए, तो आप कहेंगे सर फोर क्योंकि वन से प्रॉपर तरीके से डिवाइड हो रहा है, फोर क्योंकि टू से प्रॉपर तरीके से डिवाइड हो रहा है, और फोर क्योंकि फोर खुद से प्रॉपर तरीके से डिवाइड हो रहा है, रिमाइंडर पार्ट आ रहा है। तो यहाँ पे हमें ये समझ आया कि एक तो वन इसका फैक्टर है ही, हमेशा हर नंबर का फैक्टर वन है ही है। दूसरे पॉइंट में वो कह रहा है कि नंबर का जो एक फैक्टर है वो खुद होता है इटसेल्फ। डन। तो जब भी किसी नंबर के फैक्टर्स निकालने को बोलें तो आंख बंद करके उसके दो फैक्टर तो बहुत क्लियर है, एक तो वन और एक वो नंबर खुद, क्लियर, ठीक है। तो यहां पर ये यही हमें सिखाना चाह रहा है कि every number is a factor of itself.
हर नंबर खुद का फैक्टर है। डन। चलिए यहाँ पे देखिएगा, मान लीजिए मुझे 20 का फैक्टर बताना है, तो ऐसे क्या-क्या वैल्यूज हैं जो 20 को प्रॉपर तरीके से डिवाइड कर दें। तो आप कहेंगे सर ये 1 से भी प्रॉपर तरीके से डिवाइड हो रहा है, ये 2 से भी प्रॉपर तरीके से डिवाइड हो रहा है, ये 5 से भी प्रॉपर तरीके से डिवाइड हो रहा है, ये 4 से भी प्रॉपर तरीके से डिवाइड हो रहा है। 4 इंटू फाइव इज ट्वेंटी, ठीक है, तो 5 4 5, तो देखो 1 2 5 4, देखो अगर मैं 20 की बात करूं तो 20 जो है 1 टाइम्स भी बनता है, ठीक है। अगर मैं मल्टीपल्स का केस देखता हूं तो 1 इंटू ट्वेंटी, ये दो फैक्टर हो गए, 20 आया। देन 2 इंटू टेन, तो 10 भी एक फैक्टर है, 2 भी एक फैक्टर है। देन उसके बाद 3 से ही नहीं जाता, 4 से जाएगा, तो 4 इंटू फाइव और अगेन 5 इंटू फोर। जब ऐसी वाली स्थिति आ जाए, मैं क्या बोल रहा हूं, एक नई चीज यहां पे सिखा रहा हूं, जब ऐसी स्थिति आ जाए कि वो ही डिजिट्स रिपीट होने लग जाएं तो रुक जाओ, बस वो 20 का डिवीजन यहीं से होगा और कहीं से नहीं होगा। मतलब इसके जो फैक्टर्स होंगे वो 1 होगा, वो 2 होगा, वो 4 होगा, 5 होगा, इधर से सर्कल इधर जाएगा, 10 होगा, 20 होगा और कुछ नहीं होगा। फैक्टर्स के केस में बात करूं, कोई और वैल्यू नहीं तुम्हें मिलने वाली जो 20 को डिवाइड कर पाए other than this values. Clear है ये चीज? तो जब भी ये वाली स्थिति बने, कौन सी, 4 इंटू फाइव, फाइव इंटू फोर जैसी कंडीशन जब भी बने, ठीक है, तो आपको वहीं से पलट जाना है और ये फैक्टर्स बता देने हैं। डन है। तो यहां पर हमने एक चीज नोटिस की कि 1 इसमें भी था और 20 भी इसमें था, तो एक तो number itself and 1 is the factor, ठीक है। दो पॉइंट पूरी उम्मीद करता हूं आपने अपनी कॉपी में बहुत अच्छे से नोट कर लिए होंगे। थर्ड पॉइंट पे आना। थर्ड पॉइंट में ये कह रहा है the factors of 16 are 1 2 4 8 16। Out of this factors do you find any factor which does not divide 16? ये आपसे एक सवाल पूछना चाह रहा है। ये कह रहा है मान लो मैंने एक नंबर लिया 16 और मैंने आपसे पूछा 16 के फैक्टर बताइए, तो आप कहेंगे कि 1 इंटू सिक्सटीन इज 16, यस, 16 1 से प्रॉपर तरीके से डिवाइड होगा, 16 2 से प्रॉपर तरीके से डिवाइड होगा, 2 इंटू एट इज 16, 3 से डिवाइड नहीं होगा बट 4 से डिवाइड होगा, 4 इंटू फोर इज 16, डन। अब ये 5 से नहीं होगा, ठीक है, ये 6 से नहीं होगा, ठीक है, ये 7 से नहीं होगा, अगेन ये 8 से होगा, 8 मल्टीप्लाइड विद 2। देखो वही वाली कंडीशन आ गई, 2 इंटू एट बोल लो या 8 इंटू टू बोल लो, बात तो वही है। तो फाइनली मैं यहाँ पे रुक जाऊंगा और मैं कहूंगा 16 के जो फैक्टर्स होंगे वो 1 होगा, 2 होगा, 4 होगा, 8 होगा एंड द 16 इटसेल्फ। तो यहाँ पर 1 comma two comma four comma eight comma sixteen, ये 16 के फैक्टर्स हैं।
अब इन्होंने जो सवाल पूछा है, इन्होंने कहा क्या तुम इन फैक्टर्स के अंदर एक भी ऐसा फैक्टर देख रहे हो जो 16 को डिवाइड ना कर पाए? The factors of 16 are this. Out of this factors, do you find any factor which does not divide 16? जो 16 को डिवाइड ना कर पाए? तो ऐसा कोई भी फैक्टर नहीं है। डन, दिए हुए फैक्टर्स में से, ठीक है। मतलब 16 के जो फैक्टर्स है, मतलब जब भी किसी नंबर के आप फैक्टर्स निकालते हैं, उस नंबर के जो फैक्टर्स होते हैं वो नंबर उन्हीं फैक्टर्स से डिवाइड हो पाएगा, हर किसी से डिवाइड नहीं होगा। ये चीज आपको अपने दिमाग में याद रखनी है। यही यहां पे लिखा है that every factor of a number is an exact divisor of that number. फिर से बोल रहा हूं, मैंने क्या बोला? मैंने इस थर्ड पॉइंट में ये बोला कि अगर आप किसी भी नंबर के फैक्टर्स निकाल लेते हैं तो आप बहुत क्लियर व्यू अपने दिमाग में रखो कि यही फैक्टर्स हैं जिनसे ये नंबर डिवाइड हो जाएगा, बाकी किसी से डिवाइड नहीं होने वाला। डन है, ठीक है। आप कोई भी नंबर ले लो, मैं अगर बोर्ड क्लियर करके यहाँ पे ट्वेंटी, ट्वेंटी ले लेता हूं, मान लो मैं 20 ले लेता हूं, तो आप कहेंगे सर 1 इंटू ट्वेंटी इज ट्वेंटी, डन। फिर आप कहेंगे सर 2 इंटू टेन इज ट्वेंटी, फिर आप कहेंगे सर ये 3 से नहीं जाएगा 4 से जाएगा, 4 into five is twenty and 5 into four is twenty. ऐसे ही बोलेंगे, रिपीटेशन हो गया। तो हम बोलेंगे फैक्टर 1 है, 2 है, 4 है, 5 है, 10 है, 20 है, ठीक है। तो 20 के जो फैक्टर्स आएंगे वो आएंगे 1 2 4, ठीक है, देन 5 10 एंड 20। यही फैक्टर्स से 20 डिवाइड होगा और कोई नंबर नहीं है जिससे 20 डिवाइड हो जाए। 20 किसी से डिवाइड नहीं होगा other than its own factors. ये थर्ड पॉइंट में मैंने आपको बोला। तो कुल मिला के यहां पे हम लोग कंक्लूड कर रहे हैं वो बेसिक पॉइंट जो आपको याद रखने हैं फैक्टर से रिलेटेड और मल्टीपल से रिलेटेड। डन है ये चीज। तो यहां पर हमने इस चीज को तीन पॉइंट को बहुत क्लियर किया। आगे भी बहुत सारे पॉइंट हैं, अपनी कॉपी में नोट करते जाना, ठीक है। बहुत जरूरी पॉइंट है, इन पॉइंट्स के ऊपर फिलिंग द ब्लैंक्स आ सकते हैं, ट्रू एंड फॉल्स आ सकते हैं, क्वेश्चन आ सकता है हाफ मार्क्स, 1 मार्क्स, 2 मार्क्स का कोई भी, ठीक है। एक्सरसाइज 3.1 और 3.2 इन्हीं पॉइंट्स पे बेस्ड है। मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर, इसका पॉइंट नंबर 4 पे। तो पॉइंट नंबर 4 क्या कह रहा है इसको देखो। द फैक्टर्स ऑफ 34 आर, 34 के फैक्टर्स क्या हैं? तो 34 के फैक्टर्स हैं 1, 2, 17 एंड 34 इटसेल्फ।
वो कह रहा है 34 के फैक्टर्स हैं 1, 2, 17 एंड 34 इटसेल्फ, ठीक है। Which is the greatest factor? आप बताइए इसमें सबसे बड़ा फैक्टर कौन सा है? ये सारे फैक्टर हैं, इनमें सबसे बड़ा फैक्टर कौन सा है? तो आप कहेंगे 34 खुद एक बड़ा फैक्टर है। तो the other factor 1, 2 and 17 are less than 34। तो फाइनली यहां से ये स्टेटमेंट हम कंक्लूड कर पाएंगे। स्टेटमेंट है every factor is less than और इक्वल टू गिवन नंबर। आप अगर किसी नंबर का फैक्टर निकाल पा रहे हो, ठीक है, मतलब निकाल लिया, मान लो आपने किसी नंबर का फैक्टर निकाल लिया, आप एक चीज नोटिस करोगे, वो जो फैक्टर्स हैं उन सब की वैल्यू छोटी है, ठीक है, उस नंबर से, वो जो दिया हुआ नंबर है जिसके आपने फैक्टर्स निकाले। आपने 20 के फैक्टर निकाले, आपने 4 के फैक्टर निकाले, 4 के 3 फैक्टर थे, ठीक है, 1, 2 एंड 4, तो आपने देखा 1 और 2 ये दोनों छोटे हैं 4 से, ठीक है। आपने 20 के फैक्टर देखे, 20 के जितने फैक्टर थे वो सब 20 से छोटे हैं। तो यहां से फाइनली हमने एक चीज कंक्लूड की, हमें एक चीज समझ आई कि जब हम फैक्टर निकालते हैं तो नंबर खुद का फैक्टर है और बाकी जितने फैक्टर्स हैं वो उस नंबर से छोटे होंगे। ये चीज हमने यहां कंक्लूड की है। क्लियर है? तो इस तरीके से फोर्थ पॉइंट में बहुत इंपॉर्टेंट चीज को कवर अप कर दिया गया। फिफ्थ पॉइंट देखना, if the numbers are as large as like this, मान लो बहुत बड़े बड़े नंबर्स आ जाते हैं, बहुत सारे डिजिट हैं उसके अंदर, ठीक है, और आपसे बोलते हैं इसके फैक्टर्स कैलकुलेट करो, कर तो लोगे, आराम से कर लोगे, और कुछ फिक्स नंबर ऑफ फैक्टर्स होंगे। मैंने बोला, मैंने ये बोला कि मान लो मुझे 4 के फैक्टर बताने हैं, तो आप 4 के क्या फैक्टर बता सकते हो? आप 4 के फैक्टर बता सकते हो 1, 2, 4। मैंने बोला 20 के फैक्टर बताओ, तो 20 के फैक्टर आप बता दीजिए 1, 2, 4, 5, 10, 20, सिर्फ यही फैक्टर है, ठीक है। ये इतना बड़ा नंबर दिया है, क्या है नंबर ये? 105, ठीक है, 76। अब इसके फैक्टर 1 से चालू होंगे और फाइनली लास्ट कहां तक जाएंगे? 10576 तक, यहीं तक जाएंगे, क्योंकि ये अभी हमने पढ़ा कि कोई भी नंबर हो, बड़े से बड़ा नंबर हो, उसका जो फैक्टर होता है वो नंबर इटसेल्फ होता है। फिर दूसरे पॉइंट में, मतलब इस पॉइंट में हमने ये पढ़ा कि भाई जो नंबर है वो अपने आप में बड़ा नंबर है, उसके जितने फैक्टर होंगे उससे छोटे होंगे। और जो नेक्स्ट पॉइंट मैं आपको समझा रहा हूं वो मैं आपको ये समझाना चाह रहा हूं कि जब आप फैक्टर्स निकालते हैं तो फैक्टर्स फाइनाइट होते हैं, इनफाइनाइट नहीं होते, फाइनाइट होते हैं, मतलब फिक्स नंबर ऑफ फैक्टर्स होते हैं। वन से चालू करोगे 1057 तक जा पाओगे, 76 तक जा पाओगे, इससे आगे नहीं जा पाओगे। मतलब जब भी हम फैक्टर निकालते हैं किसी भी नंबर का तो फैक्टर्स जो हैं वो फिक्स्ड है, ठीक है, वो बहुत ज्यादा अनलिमिटेड नहीं है। तो हम कहते हैं number of factors of a given number are finite, वो फिक्स है, क्लियर है, ठीक है। लेकिन जब हम मल्टीपल्स निकालते हैं, इसी की जगह अगर मैं थोड़ा सा उल्टी बात करूं, मतलब अगर मैं आपको ये बोलूं कि भाई फोर के मल्टीपल्स बताइए, तो ये इन्फिनाइट है, ये अनलिमिटेड है, कितने भी हो सकते हैं। जो तुम्हारे दिमाग में आ रहा है नंबर उसके साथ फोर को डिवाइड कर दो। मैं कह रहा हूं मेरे दिमाग में एक नंबर आ रहा है nine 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 eight six two seven, जो आ रहा है इसके साथ अगर मैंने फोर डिवाइड कर दिया तो ये नंबर के साथ फोर डिवाइड करते ही जो नया नंबर बनेगा, जो रिजल्ट आएगा, वो कहलाएगा फोर का मल्टीपल। क्लियर है ये चीज? तो मल्टीपल्स इन्फिनाइट होते हैं और जो फैक्टर्स हैं वो फाइनाइट होते हैं। दो वर्ड पढ़ा रहा हूं यहां पे, limited, unlimited. Limited factors are limited, ठीक है, एंड मल्टीपल्स आर अनलिमिटेड। ये पॉइंट आपको अपनी कॉपी में नोट करना है। डन। मूव करते हैं सिक्स्थ पॉइंट पे। The multiples of seven are seven, fourteen, twenty one, twenty eight. Seven के साथ तुम जितना मल्टीप्लाई करते जाओ वो सब सेवन के मल्टीपल्स कहलाएंगे। Seven into one is seven, seven into two is fourteen, seven into three is twenty one, seven into four is twenty eight, seven into five is thirty five and unlimited. तो यहां पे ये बोल रहा है the multiples of seven are this, each of this multiple is greater than और इक्वल टू सेवन। आप देखेंगे जो मल्टीपल्स होते हैं वो या तो इक्वल टू सेवन होंगे या सेवन से बड़े होंगे, ठीक है। देखो आप, ये फोर्टीन आया, ये ट्वेंटी वन आया, सेवनटीन से बड़ा है, ये ट्वेंटी एट आया, सेवन से बड़ा है, ये seven into seven into five मैंने किया तो ये थर्टी फाइव आया, अगेन सेवन से बड़ा है। तो एक चीज समझ आ रही है, क्या समझ आ रहा है कि जब मैं मल्टीपल्स की बात करूंगा तो जिस भी नंबर के मल्टीपल्स निकलेंगे वो या तो उस नंबर के इक्वल में होंगे या उस नंबर से बड़े होंगे।
और जब भी मैं फैक्टर्स की बात करूंगा तो जो नंबर के मैं फैक्टर निकाल रहा हूं, ठीक है, वो वन से चालू होंगे और वहीं तक सीमित हो जाएंगे, मतलब उस नंबर की वैल्यू के बराबर होंगे। मतलब वो नंबर खुद ही एक फैक्टर होता है, तो जितने भी फैक्टर्स हैं वो उस नंबर से छोटे होंगे, लेस देन। यहां पे आएगा मोर देन, वहां पे आएगा लेस देन। मल्टीपल्स हमेशा वैल्यू बड़ी होती है, या तो इक्वल होती है या बड़ी होती है, ठीक है। फैक्टर्स के केस में हम कहते हैं जो वैल्यू है, ठीक है, जिसका भी आप फैक्टर निकाल रहे हो, जो फैक्टर्स निकल रहे हैं वो हमेशा उस नंबर से छोटे होंगे। कब छोटे होंगे, कब बड़े होंगे, ये चीज आपको बहुत क्लियर होनी चाहिए। तो फाइनली आप लोगों ने ये सिक्स पॉइंट यहां पे पढ़े। Every multiple of a number is greater than और equal to that number. Number of factors of a given number are finite. Every factor is less than और equal to the given number. ये सारे पॉइंट आपने कवर किए। वन खुद ही का फैक्टर होता है, नंबर खुद ही का फैक्टर होता है, ठीक है, जितने भी फैक्टर हैं वो सब उससे छोटे होंगे दिए हुए नंबर से। ये सारे पॉइंट ही तो हम कवर कर रहे हैं, क्लियर है। तो फाइनली छह पॉइंट के बाद हम मूव करते हैं आगे के तीन पॉइंट्स पे। यहां पे ध्यान देना, the multiple of five are five, ten, fifteen, twenty, twenty five, आपको जितने आ रहे हैं उतने करते जाओ। तो वही पॉइंट लिखा है, the number of multiples of a given number are infinite. अभी पीछे बताया, क्या बताया था मैंने अभी पीछे, कि जब भी फैक्टर्स निकालते हैं तो लिमिटेड वैल्यूज आती हैं, लेकिन जब भी मल्टीपल्स निकालते हैं तो अनलिमिटेड वैल्यूज आती हैं। लिमिटेड, अनलिमिटेड, फाइनाइट, इनफाइनाइट, ये पता होना चाहिए। वही यहां पे सेवेंथ पॉइंट में लिख के दिया। एट्थ पॉइंट में कह रहा है can seven be a multiple of itself, क्या सेवन खुद का मल्टीपल है? तो yes, because seven into one is seven. Every number is a multiple of itself. Factor के केस में भी ये पढ़ा था, every number is a factor of itself and every number is a multiple of itself. ठीक है, तो ये कॉमन पॉइंट है जो आपको पता होना चाहिए। अपनी कॉपीज में प्लीज नोट करते जाना, नोट्स मुझे कमेंट बॉक्स में बताते भी जाओ आपको बातें समझ आ रही हैं हाँ या ना। ठीक है, बहुत इजी वे में बहुत अच्छे तरीके से मैं एक्सप्लेन करता हुआ चल रहा हूँ। अगर कोई चीज़ आपको अभी समझ नहीं आ रही इस इंस्टेंस पे, वीडियो को दो से तीन बार रिप्ले करके सुनो, थोड़ा सा पीछे जाओ उस इंस्टेंस पे जहां से बात समझ नहीं आई है, फिर वहां से दोबारा से रिपीट करो और अपनी बात, मतलब मेरी बातों को सुनो, आपको समझ आ जाएगा। क्लियर? चलो The factors of six are one two three and six. अब आप एक चीज यहाँ पे नोटिस करेंगे, बहुत प्यारी चीज है कि आप जब भी किसी चीज के फैक्टर निकालते हैं, जैसे मैंने सिक्स का फैक्टर निकाला तो सिक्स के फैक्टर्स आएंगे one comma two comma three and six itself, ठीक है। तो यहीं पे भी वही लिखा है। अब आप जब इन फैक्टर्स को ऐड करोगे, one plus two plus three plus six करोगे तो एक वैल्यू आएगी। वो वैल्यू कितनी आ रही है, तो one plus two is three, three plus three is six, six plus six is twelve. Add करने पे ये जो वैल्यू आ रही है ट्वेल्व, ये वैल्यू टू टाइम्स है सिक्स की। क्लियर है ये चीज? तो ये जो ट्वेल्व आया है ये सिक्स का टू टाइम्स आया है। अब ऐसा बहुत बार होगा। यहां पे हमें यही सिखाना चाह रहा है कि तुम कोई भी नंबर लो, अगर उस नंबर के फैक्टर्स का सम जो वैल्यू दे रहा है वो वैल्यू उस नंबर की टू टाइम्स अगर है, अगर है तो ऐसे नंबर को हम परफेक्ट नंबर कहते हैं। Six is a perfect number. ये हमें यहाँ पे यही सिखाना चाह रहा है। ये कह रहा है जब आप सिक्स के फैक्टर्स निकालोगे तो सिक्स के factors one two three and six निकलेगा। जब आप one plus two plus three plus six करेंगे तो आपको वैल्यू ट्वेल्व मिलेगी। आप ये नोटिस करेंगे कि ये ट्वेल्व का मतलब है दिए हुए नंबर का, आपने सिक्स लिया था ना, आपने जो नंबर लिया था वे ट्वेल्व उसका टू टाइम्स आ रहा है। कभी भी ऐसी सिचुएशन अगर बनती है तो हम सिक्स को परफेक्ट नंबर बोलेंगे। है आसान? ये कह रहा है ट्वेंटी एट जो है वो एक परफेक्ट नंबर है। बोर्ड कर लेते हैं क्लियर। ये कह रहा है ट्वेंटी एट भी एक परफेक्ट नंबर है, तो ट्वेंटी एट के फैक्टर्स निकाल के देखते हैं। चलो, तो ट्वेंटी एट के फैक्टर्स होंगे वन टू थ्री नहीं होगा, फोर होगा, four into seven is twenty eight, तो फाइव नहीं है, सिक्स नहीं है, सेवन है, ठीक है। अब two into fourteen is twenty eight होता है, तो फोर्टीन भी एक फैक्टर है, क्लियर। और ट्वेंटी एट खुद एक फैक्टर है। अब ये ऐसा बोलना चाह रहा है कि जब आप one plus two plus four plus seven plus fourteen plus twenty eight करेंगे, ठीक है, तो देखो कितना आ रहा है। देखो one plus two is three, three plus four is seven, seven plus seven is fourteen, fourteen plus fourteen is twenty eight, twenty eight plus twenty eight is fifty six. तो ये कह रहा है इसके ऐड करने पे जो आंसर आ रहा है फिफ्टी सिक्स, ये एक्चुअली दिए हुए नंबर का टू टाइम्स है।
दिए हुए नंबर का टू टाइम्स है। तो कुल मिला के जब आप किसी नंबर के फैक्टर निकालते हैं, उन फैक्टर का सम करते हैं और सम की जो वैल्यू आती है अगर वो उसी नंबर का टू टाइम्स आ रहा है तो 28 को हम परफेक्ट नंबर बोलेंगे। यहाँ पे एक बहुत प्यारी चीज, एक बहुत अच्छी चीज आपको सीखने को मिली। इसके ऊपर बेस्ड क्वेश्चंस भी आते हैं, तो ये चीज आपको पता होनी चाहिए। अब वो आपसे क्या करेंगे, कैसा क्वेश्चन देंगे, वो आपको चार नंबर दे देंगे और आपसे कहेंगे बताओ इन चारों नंबर में से वो कौन सा नंबर है जो कि परफेक्ट नंबर है। तो यहाँ पे Magnet Brains के प्लेटफॉर्म पे आपको ये चीज बहुत अच्छी सीखने को मिली कि परफेक्ट नंबर किसको कहते हैं। फैक्टर्स और मल्टीपल्स का पूरा मैं उम्मीद करता हूं आपको बहुत अच्छे से ज्ञान हो गया होगा। चीज फैक्टर कब बोलेंगे, मल्टीपल कब बोलेंगे, बेस्ड ऑन द फैक्टर्स हम परफेक्ट नंबर कब बोलेंगे। क्लियर है ये चीज? तो इस तरीके से आपने यहाँ पे ये चीजें कर ली हैं सॉल्व। कुछ एग्जाम्पल्स हैं, तीन एग्जाम्पल कुछ मैंने इस थ्योरी लेक्चर में लिए हैं, किस प्रकार के सवाल आपको एक्सरसाइज 3.1 में मिलने वाले हैं, ठीक है। वो तीन वेराइटीज हम यहाँ कवर कर लेते हैं। देखो पहली variety, write all the factors of 68। ये कह रहा है 68 के सारे फैक्टर्स बताइए। तो देखो जब भी इस प्रकार के क्वेश्चन को आप अटेम्प्ट करें तो सबसे पहले कृपया कर सॉल्यूशन जरूर लिखें। सॉल्यूशन लिख लिया, अब आपको गिवन क्या है, तो आपको गिवन है अ नंबर, एक नंबर आपको गिवन है, a number 68, a number 68 is given to you. आपको एक नंबर 68 गिवन है, आपको क्या पता करना है, टू फाइंड, आपको पता करना है 68 के फैक्टर्स। तो फैक्टर्स ऑफ 68, और 68 के फैक्टर्स निकालने के लिए आप सिंपली यहाँ पे सबसे पहले लिखना चालू करो। तो 1 से हम कहानी चालू करेंगे। 1 इंटू सिक्सटी एट इज 68। क्या 2 के साथ मल्टीप्लाई करने पे किसी चीज की वैल्यू 68 बन रही है? तो यस, वो है 2 मल्टीप्लाइड विद 34। क्लियर है? 2 इंटू फोर इज एट, 2 इंटू थ्री इज सिक्स। अब यहां पे 3 के साथ मल्टीप्लाई करने पे कोई वैल्यू हमें नहीं मिल रही, ठीक है। अगेन यहां पे हम जब 2 हो गया 4 के साथ मल्टीप्लाई करेंगे, देखो 4 के साथ भी जाएगा। 4 के साथ जब मैं यहां पे, अ, मल्टीप्लाई करूंगा किसको, तो ये आ जाएगा आपका 4 1 टाइम्स 4। 4 के साथ भी 3 के मल्टीप्लाई पे नहीं आ रहा ये, डन। तो 4 के मल्टीप्लीकेशन पे आ रहा है, ये आ रहा है 4 7 टाइम्स 4 7 टाइम्स 28, यस। तो यहाँ पे देखिएगा 4 7 टाइम्स 28, 2 कैरी गया 68, तो 4 इंटू सेवन इज 68।
अगेन फोर से गया, फाइव, फाइव से नहीं जा रहा, सिक्स से नहीं डिवाइड होगा, ठीक है, सिक्स इसका फैक्टर नहीं है, सेवन इसका फैक्टर नहीं है, ठीक है, एट इसका फैक्टर नहीं है, ठीक है, देन उसके बाद नाइन भी इसका फैक्टर नहीं है, और टेन भी नहीं है, इलेवन भी नहीं है, ट्वेल्व भी नहीं है, ठीक है, ट्वेल्व से ये नहीं जा रहा, हम करके एक बार देख लेते हैं क्या ट्वेल्व से ये हो रहा है मल्टीप्लाई, तो sixty eight, two three times is six, two four times is eight, again two one times is two, two seven times is fourteen, again seventeen one times is seventeen. इसके फैक्टर जो है वो सिर्फ one two four, seventeen, thirty four and sixty eight है, खत्म, और कोई फैक्टर नहीं है सिक्सटी एट का। तो factors of, factors of sixty eight are, क्या क्या फैक्टर्स हैं, तो one comma two comma four comma seventeen comma thirty four comma sixty eight itself. इन्होंने यही हमसे पूछा था कि write all the factors of sixty eight, हमने सिक्सटी एट के सारे फैक्टर्स लिख दिए हैं। क्लियर है? तो इस प्रकार से आपको फाइनली यहाँ पे चीजें इस प्रकार से आपको सॉल्व करनी थी, यही फैक्टर्स हैं और कोई फैक्टर्स नहीं है। तो सर आपने क्या किया, मैंने कुल मिला के यहाँ पे टेबल पढ़ा है, एक आपको मैं थ्योरी लेक्चर देने वाला हूँ इस, इस थ्योरी लेक्चर के बाद एक और थ्योरी लेक्चर है, आप उसको वॉच करिए पूरा, उसमें मैंने डिविजिबिलिटी रूल सिखाए हैं, ठीक है। तो डिविजिबिलिटी रूल थर्ड लेक्चर होगा मेरे ख्याल से, आप उसको वॉच करिए लिस्ट में, जब आप वेबसाइट के थ्रू वॉच करेंगे तो मैंने आपसे कहा था कि मैं आपको ये बताने वाला हूं कि कैसे विदाउट एनी एडवर्टाइजमेंट आप वीडियोस वॉच कर सकते हैं। तो यहाँ पे विदाउट एनी एडवर्टाइजमेंट आप वेबसाइट के थ्रू वीडियोस को वॉच करिए, और जब आप वेबसाइट के थ्रू आएंगे तो यहाँ पर जस्ट इसके बाद में सेकेंड थ्योरी लेक्चर, ठीक है, वो या थर्ड थ्योरी लेक्चर आपको डिविजिबिलिटी का मिलेगा। उनमें डिविजिबिलिटी रूल्स जो देखना, देखो मैंने नंबर्स देखते ही कैसे बोला, ये चीज मैंने वहां पे सिखाई हुई है। डन। तो इस प्रकार से हमने फाइनली एग्जाम्पल वन को सॉल्व किया। अभी एक एग्जाम्पल और पिक करते हैं। Next example, find the factors of thirty six. देखो हमें गिवन क्या है, तो हमें एक नंबर गिवन है, a number, a number thirty six is given. Then हमें क्या पता करना है, टू फाइंड, हमें क्या पता करना है, तो हमें पता करने हैं factors of thirty six, factors of thirty six. Done. तो यहाँ पे टू फाइंड गिवन। चलिए इसके बाद हमें कैसे निकालने हैं, तो देखिए one multiplied with thirty six is thirty six होता है। देन टू से ऐसा क्या मल्टीप्लाई करूं, तो आप कहेंगे टू से एटीन मल्टीप्लाई कर दीजिए, ये भी थर्टी सिक्स वैल्यू देगा। Two into eight is sixteen, sixteen का six carry one, thirty six, yes. फिर उसके बाद थ्री के भी टेबल में थर्टी सिक्स आता है ट्वेल्व टाइम्स, तो three into twelve is thirty six.
डन। फिर उसके बाद फोर के टेबल में क्या थर्टी सिक्स आता है? तो यस, यहाँ पे आप देखेंगे four eight times thirty two and four nine times thirty six, four nine times thirty six. Five के टेबल में नहीं आता, सिक्स के टेबल में आता है। Six into six is thirty six, clear है। फिर उसके बाद सेवन के टेबल में नहीं आता thirty six, seven five times thirty five होता है। एट के टेबल में थर्टी सिक्स आता है क्या कहीं पे? तो एट के टेबल में भी थर्टी सिक्स नहीं आता, क्योंकि एट थ्री टाइम्स होता है ट्वेंटी फोर, एट फोर टाइम्स होता है थर्टी टू और एट फाइव टाइम्स फिर हो जाता है सीधा फोर्टी, तो एट के टेबल में भी नहीं आएगा। नाइन के टेबल में अगेन नाइन इंटू फोर थर्टी सिक्स होता है। तो देखो मैंने आपको बताया था जब अभी थ्योरी पढ़ा रहा था कि जब भी रिपीटेशन दिखने लग जाए वहीं पे स्टॉप हो जाओ, ठीक है, क्योंकि फोर ओ नाइन तो ऑलरेडी आ चुका है, ठीक है, अब दोबारा नाइन ओ फोर नहीं लिखना, तो यहीं पे हम स्टॉप हो जाते हैं। तो फाइनली हमारे सामने फैक्टर्स आ गए थर्टी सिक्स के। क्या क्या फैक्टर्स आए हैं तो यहाँ पे हम लिख देते हैं आंसर। देखना आंसर हमारा होगा factors of thirty six are, factors of thirty six are one comma two comma three. देखो one comma two comma three comma four comma six, तो वन टू थ्री फोर सिक्स यही दिए, one two three four six. Six के बाद इधर आ जाओ तो nine twelve eighteen, nine twelve eighteen और थर्टी सिक्स खुद, तो ये सारे फैक्टर्स हैं थर्टी सिक्स के। खत्म कहानी। इस प्रकार के सवाल आपको दो से तीन मार्क्स, दो मार्क्स में हो सकता है डेफिनेटली आपको देखने को मिल जाए। चलिए एक लास्ट एग्जाम्पल और पिक करूंगा इस वीडियो में, और ये वीडियो का हम करेंगे यहाँ पर फिर अंत, और इसके बाद आप जरूर वॉच करिएगा दूसरी वीडियो भी। तो सेकंड वीडियो टोटल चार पार्ट हैं, चार थ्योरी लेक्चर्स हैं, छोटी छोटी वीडियोस हैं, लास्ट तक वॉच करना। क्लियर? चलो इधर ध्यान देना। Write first five multiples of six, six के पहले पांच मल्टीपल्स बताइए। है आसान। तो सिक्स के पहले पांच मल्टीपल कौन कौन से? अब देखो मल्टीपल्स की जब बात होती है तो मल्टीपल्स के केस में हम कहते हैं जो इनसे मल्टीप्लाई हो जाए, और फर्स्ट सिक्स पूछे, फर्स्ट फाइव, पहले पांच, पहले पांच कौन कौन से होंगे? तो पहले पांच के लिए हम बोलेंगे यहां पर देखना, तो मल्टीपल्स ऑफ सिक्स, मल्टीपल्स का मतलब क्या ऐसा मल्टीप्लाई करूं, मल्टीपल्स ऑफ सिक्स, सिक्स में ऐसा क्या मल्टीप्लाई करूं, ठीक है, कि मेरा आंसर, ठीक है, आ जाए, सिक्स के मल्टीप्लिकेशन पे आ जाए, वो पहले पांच होने चाहिए। तो देखो सिक्स के साथ आप वन से कहानी चालू करो, six into one, six into two, six into three, six into four and six into five.
डन। पहले पांच मल्टीपल सिक्स के, देखिए सिक्स तो अपनी जगह पे ही बना रहेगा, और पहले पांच, पहले छह, पहले दस, यहां पे सीरियल वाइज आपको मल्टीप्लाई करना है। तो सिक्स के साथ जब भी कोई वैल्यू मल्टीप्लाई होगी तो वो सिक्स का मल्टीपल कहलाएगा। लेकिन फर्स्ट फाइव बोले हैं तो फर्स्ट फाइव के केस में हम कहेंगे six, twelve, eighteen, twenty four, done, फिर थर्टी, खत्म कहानी। तो ये है आपके पहले पांच सिक्स के मल्टीपल, खत्म, और कुछ नहीं करना। क्लियर है? चलिए, तो इस प्रकार से हमने यहाँ पे जो आज थ्योरी समझी, मतलब जो वीडियो आप वॉच कर रहे हैं, इसमें हमने सिर्फ वर्ड फैक्टर और मल्टीपल को बहुत अच्छे तरीके से वास्ट में जाके समझा है। क्लियर? तो पहले पार्ट में, मतलब पहली जो आप वीडियो देख रहे हैं, जो चैप्टर है आपका वो है playing with numbers, chapter number 3। इसकी पहली थ्योरी लेक्चर, पहली क्लास ऐसा समझ लीजिए। इस पहली क्लास में मैंने आपको सिर्फ वर्ड फैक्टर और मल्टीपल को बहुत अच्छे से समझाया। इसी कंसेप्ट को हम आगे की तीन वीडियोस में लेते हुए चलेंगे। क्लियर? चलिए, तो फाइनली कैसे वीडियोस वॉच करनी है विदाउट एनी एडवर्टाइजमेंट सर, तो उसका सबसे आसान तरीका, आप गूगल राजा के पास जाइए, टाइप करिए Magnet Brains डॉट कॉम। जैसे ही आप Magnet Brains डॉट कॉम टाइप करते हैं तो ये इंटरफेस ओपन होगा। इस इंटरफेस पे एक्सप्लोर टॉप कोर्सेज के हेड के नीचे आपको यहाँ पे ऑप्शन मिलेगा CBSE from KG, from kindergarten to class twelfth. ठीक है, तो क्लास ट्वेल्थ तक की आपको सारी वीडियोस, कंप्लीट NCERT बुक यहाँ पे अवेलेबल है। आप हैं class 6 में, आप क्लियरली यहाँ class 6 को क्लिक करिए। class 6 क्लिक करते ही आपकी सारी टीचर्स आपके सामने, वो सारी टीचर्स जो आपको यहाँ पे साइंस, संस्कृत, सोशल, मैथ्स सब कुछ पढ़ा रहे हैं, कंप्यूटर्स का सब्जेक्ट, इंग्लिश का सब्जेक्ट, संस्कृत हो, हिंदी हो, आपको जिन भी टीचर्स से उनका चीजें पढ़नी है, मतलब उनका सिलेबस पढ़ना है, आप उन टीचर की फोटो के नीचे वॉच नाउ का ऑप्शन आता है, आप उस वॉच नाउ को क्लिक करिए, सिंपल। ठीक है, तो जिन भी टीचर्स द्वारा पढ़ना है, जैसे मेरे द्वारा आपको सिक्स क्लास की मैथ्स पढ़नी है तो six maths complete NCERT book watch now पे क्लिक करिए। वॉच नाउ क्लिक करते ही आप आ जाएंगे उन टीचर द्वारा पढ़ाए हुए कंप्लीट कोर्स पे। तो यहाँ पे आप देखेंगे कंप्लीट उन टीचर का कोर्स आपके सामने आ जाएगा, सारे लेक्चर्स मैथ्स से रिलेटेड 6th क्लास NCERT बुक के सारे चैप्टर, आपको जोन से चैप्टर में थ्योरी वॉच करनी है, आपको वहां पे, मोस्ट इंपॉर्टेंट वॉच करने हैं, आपको एक्सरसाइजेस वॉच करनी है, आपको NCERT एग्जाम्पलर के सॉल्यूशन देखने हैं, एक कंप्लीट पूरा अरेंज मैनर में आपको मिलेगा। जैसे आपको नोइंग अवर नंबर्स का NCERT एग्जाम्पलर देखना है तो नोइंग अवर नंबर्स क्लिक करिए, इसी के नीचे ऑप्शन आते हैं, उन ऑप्शंस में आपको आराम से NCERT एग्जाम्पलर मिल जाएगा। आप वहां से वीडियो को ओपन करिए या अलग से भी NCERT एग्जाम्पलर का ऑप्शन अवेलेबल है। पीछे बैक करते हैं तो NCERT एग्जाम्पलर 6 टू 12 यहाँ पे भी अवेलेबल है, आप डायरेक्ट यहाँ से भी वॉच कर सकते हैं। तो इस तरीके से आप उन टीचर्स की वीडियो को घर बैठे आसानी से वॉच कर सकते हैं। 100% फ्री एजुकेशन, किसी तरह का कोई फीस आपको कहीं पे नहीं करना, कोई सब्सक्रिप्शन फीस भी आपको पे नहीं करनी है। सिर्फ तीन छोटे काम करने जो कि कुछ सेकंड के आप अभी कर सकते हैं। वीडियो को जल्दी से लाइक दे दीजिए, चैनल का बेल आइकन प्रेस कर दीजिए और अपने दोस्तों के साथ अपने स्कूल ग्रुप पे जल्दी से शेयर कर लीजिए। तो लिंक आप कहीं भी सोशल मीडिया पे शेयर कर सकते हैं, दूसरों की हेल्प करिए, खुद की हेल्प करिए और टीचर को मोटिवेट करिए। तो टीचर के मोटिवेशन, मोटिवेट करने के लिए आपको सिर्फ वीडियो को एक लाइक देना है। क्लियर है? मिलते हैं इसके नेक्स्ट लेक्चर में, मतलब नेक्स्ट थ्योरी पार्ट में। तब तक के लिए अपना ध्यान रखो। Bye and take care.